Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं महासागरीय धाराओं के बारे में। तो टॉपिक को शुरू करने से पहले यह जान लेते हैं कि महासागरीय धाराएं होती क्या है। जैसे मान लीजिए कोई भी नदी हो, कोई भी सागर हो, उसमें जब कोई जलधारा बहती है तो एक निश्चित डायरेक्शन में बहती है, ठीक। तो इसी जलधारा को क्या कहेंगे हम लोग? महासागरीय। जब कोई धारा महासागर में बहेगी तो उसे क्या कहेंगे? महासागरीय जलधारा। नदी में बहेगी तो नदी धारा, सागर में बहेगी तो सागरी धारा। अब इसमें जो क्वेश्चन आता है एग्जाम में वो हमारा आता है ठंडी गर्म ज-, ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा। ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा की अगर हम लोग बात करें तो पहले आप लोग देख लीजिए, अगर ये हमारा पूरा ग्लोब है, ये हमारा क्या होता है, ये ध्रुव होते हैं, आप इसको जानते हैं ना, इसे ध्रुव, उत्तरी ध्रुव कहते हैं, इसे दक्षिणी ध्रुव कहते हैं, ठीक। और यहाँ पे होता है हमारा विषुवत रेखा। अब विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा, जो कि मैंने आपको पढ़ाया है कि या इसे क्या कहते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश को कहते हैं विषुवत रेखा। और यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री ऊपर हो जाता है हमारा कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री नीचे हो जाता है मकर रेखा, ठीक। तो फिलहाल कर्क रेखा की हमें ज़रूरत नहीं, हमें बस इतना जानना है ये हमारे ध्रुव हैं और ये हमारी भूमध्य रेखा है। अब जब विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर प्रवाहित होने वाली धारा कौन सी होगी? गर्म। मतलब कोई भी ऐसे जा रही है, कोई भी जलधारा अगर इस तरह बह रही है तो वो क्या होगी? गर्म जलधारा होगी। और अगर या इससे दूर जा रही है, मतलब ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बहने वाली धाराएं कैसी होंगी? ठंडी। ये क्या है, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जा रही है ना ये धाराएं, तो ये कैसी होंगी? गर्म। जबकि अगर हम लोग बात करें, ये हमारा ध्रुव है और अगर कोई जलधारा यहाँ से विषुवत रेखा की तरफ बह रही है तो कैसी होगी? ठंडी जलधारा होगी, ठीक। तो ये आपसे पूछेगा नहीं, आपसे बस ये पूछेगा जलधारा का नाम दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि कौन सी जलधारा ठंडी है, कौन सी जलधारा गर्म है। और चूंकि हम लोग पढ़ रहे हैं, हमारा टॉपिक क्या है, महासागरीय जलधारा है, तो आपसे ये पूछ लेगा कि कौन से महासागर में कौन सी जलधारा बहती है। तो क्वेश्चन तो इसका बहुत ईजिली आने वाला है, बाकी ज़्यादा नहीं है, दस से पंद्रह हैं जिसमें जो इम्पोर्टेंट होगा उन सभी को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ठंडी जलधारा के बारे में, ठीक। ठंडी जलधारा के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बहने वाली जलधारा को क्या कहेंगे? ठंडी जलधारा। ये अगर हमारे ध्रुव हैं और ये विषुवत रेखा की तरफ बढ़ रहे हैं, यहाँ से जलधारा है, तो ये कैसी होंगी? ठंडी। तो यहाँ से पहले मैं आपको एक एरो दिखाती हूँ, आप इसको एरो बनाइए, पश्चिमी पवन से लेकर के लेके आइए इसको हमबोल्ट तक, ठीक, एकदम याद हो जाएगा। अब ये जितनी जलधाराएं हैं ये कहाँ पे बहती हैं? ठंडी जलधाराएं ये प्रशांत महासागर में बहती हैं। कौन से महासागर में बहेंगी हमारी? ये सारी जलधाराएं बहेंगी प्रशांत महासागर में। उसके बाद अगर हम लोग वेनेजुएला से लेके आ जाते हैं दक्षिण अटलांटिक तक, अब ये जितनी जलधाराएं हैं ये अटलांटिक महासागर में बहेंगी, ठीक। बाकी एक जो हमारा ये बसता है ये कहाँ पे बहता है? हिंद महासागर में। तो अब देखते हैं कौन कौन सी जलधाराएं ठंडी हैं।
क्यू ओखाष्टक, ओखाष्टक जलधारा क्या है? ठंडी है, ठीक। नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. इंपॉर्टेंट हमारा शुरू कहाँ से होता है? क्यूराइल जलधारा से, ठीक। कहाँ से शुरू हो रहा है? क्यूराइल क्या है? एक ठंडी जलधारा है और यह कहाँ पे बहती है? तो प्रशांत महासागर में। क्यूराइल एक ठंडी जलधारा है जो कि प्रशांत महासागर में बहती है। अगला हमारा कैलिफोर्निया की जलधारा। कैलिफोर्निया की जलधारा भी ठंडी जलधारा है और यह भी बहती है प्रशांत महासागर में। फिर है हमारा हम्बोल्ट। अब ये हमारे चार हो गए हैं जो कि ठंडी जलधारा और कहाँ पे बहेंगे? प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट आते हैं वेंगुएला की बात। वेंगुएला की बात अगर हम लोग करें तो Venezuela, Canary, Labrador, Falkland, Antarctica और दक्षिण दक्षिण अटलांटिक, ये सब अटलांटिक में बहते हैं, अटलांटिक महासागर में, ठीक। और ये कैसी जलधाराएं हैं? ठंडी। हमारी वेंगुएला जो जलधारा यह भी ठंडी है, केनारी जलधारा यह भी ठंडी है, लेब्राडोर जलधारा यह भी ठंडी है, फॉकलैंड यह भी ठंडी है, अंटार्कटिका यह भी ठंडी है, ठीक। और ये है हमारा दक्षिण अटलांटिक। और यहाँ पे आप देख रहे हैं पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, तो यह कहाँ पे है? यह बहती है हिंद महासागर में। अब इसको मैप के थ्रू भी जरा देख लेते हैं। अब ये देखिए हमारा मैप है, ठीक। इस मैप में बताया गया है आपको, मैंने बताया था ना ये हमारा जीरो डिग्री क्या है? अक्षांश, विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। अब इसमें जो रेड जलधाराएं हैं, ये जो रेड सिंबल से बनी है, यह सब गर्म है, और जो ब्लैक है वो क्या है? ठंडी जलधारा है। तो देखिए मैंने आपको कौन कौन सा जलधारा पढ़ा है। पहले देखते हैं क्यूराइल जलधारा, प्रशांत महासागर में बहती है ना क्यूराइल जलधारा। अब इसमें देखते हैं कि क्यूराइल जलधारा कहाँ पे है, क्योंकि यह कहाँ पे बहती है? प्रशांत महासागर में। क्यूराइल, कैलिफोर्निया, हम्बोल्ट। अब ये देखिए हमारा कैलिफोर्निया जलधारा है, ठीक। कनारी भी देखिए ठंडी जलधारा है, और यह भी देखिए ब्लू कलर से इसका लाइन है। और ये पहले आप रीजन समझ लीजिए कि कौन सा रीजन कहाँ है। ये हमारा उत्तरी अमेरिका है, ये हमारा दक्षिणी अमेरिका है, ये हमारा रूस है, यहाँ पे एशिया है पूरा, रूस है, रूस है, चीन है, भारत का नक्शा यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये देखिए ये वाला पूरा रीजन ऑस्ट्रेलिया है, और ये क्या है? अफ्रीका है, ठीक। तो ये है हमारे सभी कॉन्टिनेंट। और यहाँ पे है हमारा अंटार्कटिका, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं जलधाराओं के। अब ये देखिए अलास्का जलधारा जो है ये हमारी गर्म जलधारा है, जबकि गल्फ स्ट्रीम भी क्या है? गर्म जलधारा है। और ये कहाँ पे बह रही है? देखिए ध्रुवों की तरफ जा रही है। मैंने आपको बताया था ना कि जो जलधाराएं ध्रुवों की तरफ जाएंगी वो कैसी होंगी? गर्म, ठीक। तो अब यहाँ पे देख आ जाते हैं, इसमें देखते हैं कि हमारी ठंड गर्म जलधाराएं कौन कौन सी हैं और कौन से सागर में हैं। तो शुरू होगा यहाँ से सुशिमा से। Tsushima, Alaska, El Nino, Kuroshio, Gulf Stream, Brazil.
नहीं, क्यूरोशियो तक, ये तो हम लोग सब गर्म जलधारा है, लेकिन सुसीमा से लेके क्यूरोशियो तक जो हमारा ये प्रशांत महासागर में बहती हैं। अगर हम लोग क्यूरोश सुसीमा से अलास्का, एल नीनो और क्यूरोशियो, ये सब प्रशांत महासागर में बहती है और गर्म जलधारा है। पढ़ लीजिए, क्यूरोशियो गर्म जलधारा, एल नीनो गर्म जलधारा, अलास्का गर्म जलधारा और सुसीमा, ये सभी कैसी हैं? गर्म जलधारा है जो कि प्रशांत महासागर में बहती हैं। नेक्स्ट है हमारा गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम की बात करें तो यह सर्वाधिक गर्म जलधारा है। तो क्वेश्चन आता है कि आपको चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा कि सर्वाधिक गर्म जलधारा कौन सी है, तो गल्फ स्ट्रीम है। इसी तरह हम लोगों ने ठंडे में नहीं डिस्कस किया कि सर्वाधिक ठंडी जलधारा कौन सी है, तो लेब्राडोर जो है यह सर्वाधिक ठंडी जलधारा है। ठीक, अच्छा ये बताइए कि जहाँ पे गर्म जलधाराएं और ठंडी जलधाराएं दोनों बह रही हैं महासागर में ही, जब ये दोनों मिलती है ना एक जगह पे, तो वहाँ पे जो प्रोडक्शन होता है मछलियों का सबसे ज़्यादा होता है। तो यह क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे ज़्यादा मछलियाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो ग्रैंड बैंक में। कहाँ पे? ग्रैंड बैंक, जो कि कनाडा यूएसए में है। क्यों यहाँ पे सबसे ज़्यादा मछलियाँ पाई जाती है? क्योंकि यहाँ पे गर्म जलधारा और ठंडी जलधाराएँ मिलती हैं, इसलिए यहाँ पे मछलियों का उत्पादन सर्वाधिक होता है और पकड़ना बहुत ईजी होता है। ठीक, आइए बात करते हैं अगला हम लोग उत-, ब्राजील जलधारा, उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा, फ्लोरिडा और गिनी, ये सब है हमारे अटलांटिक में। किसमें है? अटलांटिक। गल्फ स्ट्रीम से हम लोग अगर ले जाएं तो गिनी तक क्या है? अट-, अटलांटिक महासागर में बहने वाली जलधारा है। अब इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है हमारा गल्फ स्ट्रीम। अच्छा, स्ट्रीम मतलब आप लोग जानते हैं कि गर्मी होती है, स्ट्रीम अगर लो आप कभी तो स्ट्रीम से क्या होता है, हमें गर्मी होती है, तो ये हो गया हमारा गर्म जलधारा। ठीक, और इसी तरह फ्लोरिडा, ये बताइए आपको पंखे फैन की ज़रूरत कब होगी? जब गर्मी होगी तभी ना फैन की ज़रूरत होगी, तो फ्लोरिडा भी हमारा क्या हो गया, गर्म जलधारा। ठीक, तो ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फ्लोरिडा, गल्फ स्ट्रीम और ब्राज़ील, ये सब क्या है, ये सब हमारी गर्म जलधारा है जो कि अटलांटिक महासागर में बहती है। नेक्स्ट है हमारा अगुलहास, मोजाम्बिक और मेडागास्कर, ये जलधारा जो है ये हिंद महासागर में बहती हैं। और अगर और ये कैसी हैं, इनकी प्रकृति क्या है, गर्म जलधारा इनकी प्रकृति है। कैसी जलधाराएं हैं ये सब गर्म है। मेडागास्कर, मोजाम्बिक और अगुलहास, ये सब है हमारी गर्म जलधाराएं। ठीक, फिर आज आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा। तो याद रखिएगा कि जहाँ पे ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा मिलती है वहाँ पे क्या होता है, मछली पकड़ने का जो प्रोडक्शन होता है मछलियों का वहाँ ज़्यादा होता है, और मछली पकड़ने के लिए जो सबसे उपयुक्त स्थान है वह वही है भी। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ इस टॉपिक को समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.